हाय एवरीवन, स्टार्ट करेंगे हमारी kiran publication की इस बुक में दिए गए टाइप वन के क्वेश्चंस के थर्ड पार्ट को। अभी तक मैंने आपके साथ दो पार्ट डिस्कस कर लिए थे इस MENSURATION की सीरीज़ में, जो कि हम kiran publication की बुक से ले रहे थे। तो इसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए हमारा ये थर्ड पार्ट होगा और ये पार्ट प्रेजेंट किया जाएगा मेरे द्वारा। मेरा नाम रॉबिन है। तो चलिए हम अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, आपको दिया गया है the area of a rhombus is 216 centimetre square. उसके बाद आपको बोला गया है the length of its one diagonal कितनी दी गई है आपको, 24 सेंटीमीटर। उसके बाद पूछा गया है कि पेरीमीटर आपका क्या होगा। तो देखिए, ये निकालने के लिए आपके पास जैसे ही दूसरा डायमीटर आ जाएगा उसकी हेल्प से आप साइड निकाल लेंगे और साइड निकालते ही आप उसका फोर टाइम्स करके क्या कर सकते हैं, पेरीमीटर निकाल सकते हैं। अब मैं आपसे एरिया की बात करता हूँ इस रोम्बस की, तो हमेशा एक रोम्बस का जो एरिया होता है वो हाफ ऑफ उनके डायगोनल के मल्टीप्लिकेशन के इक्वल होता है। अब यहाँ पर एक डायमीटर आपको दिया गया है, दूसरा डायमीटर यहाँ से निकल जाएगा क्योंकि मेरे पास एरिया भी गिवन है, यानी कि 216 will be equals to one by two into D one आपको यहाँ पर कितना दिया गया था 24, और यहाँ से आपका डी टू निकल आएगा। ये कितना हो गया आपका 12, 12 से आपका ये एक बार जाएगा और उसके बाद ये आपका 8 आ जाएगा, यानी कि डी टू की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, 18 सेंटीमीटर। अब देखिए, अगर मैं आपसे किसी रोम्बस की बात करता हूँ, ये आपका रोम्बस हो गया, उसके बाद आपके ये रोम्बस को मैंने क्या किया, ड्रॉ किया, डायगोनल को ड्रॉ किया। उसके बाद आपको पता होगा कि जो रोम्बस का डायगोनल होता है वो एक दूसरे को क्या करता है, परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करता है। ठीक है, अगर एक जो आपका डायगोनल था वो 24 था तो उसका हाफ कितना हो जाएगा, 12। दूसरा डायगोनल अगर 18 है तो उसका हाफ कितना हो जाएगा, 9। और ये आपका क्या है, एक राइट एंगल सर्कल, वो ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल है तो ट्रिपलेट्स आपके यहाँ से बन गए। अगर ये 12 है, ये 9 है, तो आपको पता है कि ये ट्रिपलेट आपका यहाँ से बनकर कितना दे देगा, इस वैल्यू को 15 दे देगा। अब जैसे ही आपके पास इस रोम्बस की साइड 15 आई, इस 15 का 4 गुना आपको करना होगा पेरीमीटर को लाने के लिए, जो कि आपको कितना दे देगा, 60 सेंटीमीटर दे देगा, और ऑप्शन नंबर आपका यहाँ से 2 करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका the area of a circle आपको दिया गया है 38.5, तो आपसे सरकमफ्रेंस पूछा है, तो कुल मिला के आपसे पूछा गया है रेडियस। आप जैसे ही रेडियस निकाल देंगे उसके बाद आप सरकमफ्रेंस यहाँ से निकाल सकते हैं। देखिए, ये क्वेश्चन को करने के बहुत ही आसान तरीके, मतलब कैलकुलेशन तो आप कर ही लेंगे, लेकिन मैं आपको हमेशा एक चीज़ बताता आया हूँ कि कभी भी किसी अगर सर्कल की रेडियस आपको 7 सेंटीमीटर यानी कि 7 यूनिट दे दी जाती है तो उसका एरिया आपका 154 यूनिट स्क्वायर होता है, चाहे तो वो सेंटीमीटर हो या मीटर हो, जितना आपका रेडियस रहा होगा यूनिट में उस हिसाब से आपका one forty four, one fifty four unit में एरिया आ जाएगा उस सर्कल का। अब देखिए, यहाँ पर जो रेडियस, इसका मतलब आपकी आएगी, आपको देखना होगा कि ये जो आपका एरिया है वो किस तरीके से इस एरिया के करस्पॉन्डिंग दिया गया है।
अगर आपका एरिया है 154 लेकिन दिया गया है आपसे कितना 38.5, तो आपको इस 38.5 की वैल्यू अगर इन्होंने बोली है कितनी है आपके हिसाब से स्टैंडर्ड वैल्यू में 154, तो आप देख सकते हैं कि ये कितना गुना करने पर मिल जाएगा, उस गुने के हिसाब से आप बता देंगे। लेकिन उसके हिसाब से जो भी आपका यूनिट परिवर्तन आएगा, ये मेरे ख्याल से कितना गुना है, ये 4 गुना है, लेकिन ये आपका एरिया में गुना है और अगर आपको इसका यूनिट में देखना होगा तो ये आपका 2 टाइम्स बनेगा, यानी कि ये रेडियस यहाँ पर कितनी हो जाएगी आपकी 3.5 सेंटीमीटर इस एरिया के हिसाब से। देखिए मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, अदरवाइज आपका वो कर ही सकते थे कि भाई पाई आर स्क्वायर की वैल्यू आपने 38.5 रख ली, यहाँ से आर की वैल्यू निकाल ली, फिर उसके बाद 2 पाई आर में रख दी, वो तो आप कर ही लेंगे। लेकिन ये चीज़ें होती हैं, जब आपको ये चीज़ें क्लियर होती हैं ना तो आपके लिए चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं। अब आपको पता है कि भाई ये जो वैल्यू आपको यहाँ पर दी है, मैं इसमें 4 का अगर मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये आपका 154 ही आएगा। यानी कि ये जो दिया गया एरिया था उसका 4 गुना होता है आपका स्टैंडर्ड वाला। अब एरिया अगर 4 गुना है तो लेंथ कितनी होनी चाहिए थी, 2 गुनी, तो ये आपके 2 गुनी होनी चाहिए थी, तो इसलिए यहाँ पर आपकी रेडियस कितनी आनी चाहिए, 3.5 सेंटीमीटर आनी चाहिए। तो आपने इतना सोचते ही आपने रेडियस की वैल्यू कैलकुलेट कर दी कि भाई आपकी 3.5 होगी, बस आपके पास आ गया है। अब आपको एक और चीज़ याद रखनी है कि भाई अगर रेडियस आपकी 7 सेंटीमीटर होती है ना तो आपकी जो पेरीमीटर होती है वो होती है 44 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर आपको जो दी गई है वो क्या है, 3.5, यानी कि आपकी रेडियस हाफ है तो जो आपकी ये, अ, सरकमफ्रेंस हो जाएगी वो भी कितनी हो जाएगी, वो भी हाफ हो जाएगी। यानी कि इस तरीके से आप बस अपने दिमाग में ही कैलकुलेट कर करके इस वैल्यू को लगा सकते थे, 22 मार्क कर सकते थे। लेकिन अगर आप वैसे करना चाहते हैं कि भाई पाई आर स्क्वायर की वैल्यू दी गई है, आर मैं निकालूंगा फिर टू I R में रख दूंगा, वैसे भी कर सकते थे। लेकिन अगर आप स्टैंडर्ड वैल्यूज़ को याद रखते हैं ना तो बस वहाँ पर फैक्टर्स का आपको खेल करना होता है, बिना पेन उठाए आप आंसर मार्क करके ऑप्शन नंबर 1 आप यहाँ से मार्क कर सकते थे। नेक्स्ट आपको दिया गया है the diameter of a toy wheel is 14 centimetre, what is the distance travelled by it in 15 revolutions. तो देखिए अगेन आपको स्टैंडर्ड वैल्यू यहाँ पर बहुत ज़्यादा काम देने वाली है। कैसे? पहली चीज़ तो आपको 15 रेवोल्यूशंस लेने हैं, यानी कि पहले मैं निकाल लेता हूँ जो उसकी क्या होगी, जो पर रेवोल्यूशन में वो डिस्टेंस ट्रेवल करेगी। अब पर रेवोल्यूशन में कितना ट्रेवल करता है वो, अपनी सरकमफ्रेंस के इक्वल। अब देखिए आपको पता है जब आपके पास डायमीटर 14 है तो रेडियस कितनी हो जाएगी, 7। इसका मतलब जो आपके पास पेरीमीटर है ना वो यहाँ से आपको 7 देख के ही पता चल जानी चाहिए कि 44 होती है। स्टैंडर्ड वैल्यू आपको याद होनी चाहिए। बस आपने पेरीमीटर निकाल लिया है, कितना है 44। आपको क्या करना है, 15 रेवोल्यूशन की वैल्यू निकालनी थी। अब 15 इंटू फोर्टी फोर को देखते ही आप क्या मार्क करेंगे, ऑप्शन नंबर 2 मार्क करेंगे। इतनी आसानी चीज़ हो जाती है जब आपको स्टैंडर्ड वैल्यूज़ पता होती हैं।
नेक्स्ट है आपका A can go round on a circular path eight times in forty minutes, यानी कि 40 मिनट में आठ बार किसी सर्कुलर पाथ पे ये ट्रेवल कर सकता है। If the diameter जो सर्कल का दिया गया है उसको इंक्रीज कर दिया जाए दस गुना, दस टाइम्स ओरिजिनल डायमीटर से, तो जो टाइम है ए को जो चाहिएगा go round the new path once travelling at the same speed जितनी पहले थी, तो उसको टाइम कितना लगेगा। देखिए सरकमफ्रेंस की बात करूं, ये आपको पता है कि भाई ये होता है आपका टू पाई आर. यहाँ पर आपको क्या दिया गया है, आपने जो रेडियस है वो आप आर मान लीजिए, और आप जब यहाँ पर पाई की वैल्यू बाईस बटे सात रखेंगे तो ये कितना आ जाएगा, चवालीस बटे सात इंटू are. ये आपका क्या आ गया डिस्टेंस जो पर राउंड में आप ट्रेवल करते हैं। लेकिन यहाँ पर इसने एट टाइम किया चालीस मिनट में, तो मैं यहाँ से स्पीड निकाल सकता हूँ। स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस कितना हो जाएगा पर रेवोल्यूशन, अगर ये चवालीस है, मुझे कितना लगाना है, इसको बोलना है कि भाई ये आप यहाँ से क्या करिए, ये आप एट टाइम्स कर दीजिए इसका। डिस्टेंस कितना हो जाएगा आपका, डिस्टेंस उस हिसाब से आपको देखना होगा कि भाई आपका ये इतना था, अगर आप इसमें क्या करना चाहिए कि आपको अगर एट गुना करना है तो आप एट के हिसाब से देख लीजिए कि भाई एट, क्योंकि जैसे ये टू पाई आर था, मैं यहाँ पर क्या करता हूँ एट कर देता हूँ, तो ये आपका कितना ट्रेवल हो गया सिक्सटीन पाई आर. ये आपके कितना हो गया, इतना आपने डिस्टेंस ट्रेवल किया कितने टाइम में, चालीस मिनट में, यानी कि इतना मीटर पर मिनट आपने स्पीड से ट्रेवल किया। अब इसके बाद क्या करते हैं आप, अब इसके बाद आप इसे सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं, तो कितना आ जाएगा आपका लगभग two pi r divided by five metre per minute. ये आपने स्पीड निकाल लिया। अब आप कहते हैं कि जो आपका नया सरकमफ्रेंस है वो आपका, आपने उसका डायमीटर दस गुना कर दिया, मतलब जो उसकी सरकमफ्रेंस थी वो भी दस गुना हो जाएगी, यानी कि जो नई आपको डिस्टेंस ट्रेवल करनी होगी टू पाई आर जो स्टार्टिंग में करनी थी वो भी दस गुना हो जाएगी, तो कितनी हो गई आपकी ट्वेंटी पाई आर. अब इसको आपको ट्रेवल कराना है, स्पीड आपके पास है तो टाइम कितना लगेगा, समय बराबर दूरी बटे चाल कर दीजिए। दूरी कितनी है आपकी बीस पाई आर, आपकी स्पीड कितनी है two pi r divided by five, five आपका ऊपर चला जाएगा। ये आपका कितनी बार कट जाएगा दस बार, दस इंटू पाँच आपको कितना दे देगा पचास मिनट, यानी कि यहाँ से आपका कौन सा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है डायमीटर ऑफ अ व्हील आपको दिया गया है तीन सेंटीमीटर, वो रिवॉल्व करता है अट्ठाईस टाइम एक मिनट में। अगर उसको इतना किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करना हो तो उसको कितना टाइम लगेगा। तो देखिए अगेन एकदम आसान है, डायमीटर आपको दिया गया है तीन मीटर, मैं सरकमफ्रेंस की बात करूंगा तो कितना हो जाएगा थ्री पाई, थ्री पाई आपका क्या हो जाएगा सरकमफ्रेंस हो जाएगा अगर डायमीटर तीन है। अगर मैं इसे यूनिट में लिखना चाहूँ बाईस बटे सात कर दीजिए तो ये कितना हो जाएगा sixty six by seven metre. ये आपका मीटर में आपने इसका सरकमफ्रेंस निकाल लिया।
अब आपको क्या करना है, सरकमफ्रेंस ही तो इसकी पर रेवोल्यूशन डिस्टेंस ट्रेवल होती है, आपको 28 रेवोल्यूशन लेना है तो आप इसको 28 ले लीजिए, अट्ठाईस into sixty six divided by seven हो गया। लेकिन आपको कवर कितना कराना है, इतना मीटर। अब मीटर किलोमीटर कराना है, मीटर में कितना हो जाएगा ये, थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो five two eight zero divided by ये वैल्यू को आप यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा दो सौ चौंसठ। अब दो सौ चौंसठ से बट डिवाइड करना है तो कितनी बार जाएगा ये आपका, लगभग दो बार चला जाएगा, यानी बीस आपका बीस मिनट में ये आपका इतना ट्रेवल कर लेगा। ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका find the diameter of a wheel जो कि एक सौ तेरह रेवोल्यूशन लगाता है दो किलोमीटर छब्बीस डेकामीटर जाने में। अबे डेकामीटर से घबराना नहीं है, आपका जो डेकामीटर होता है एक डेकामीटर में आपके दस मीटर होते हैं, बस आपको उस हिसाब से यहाँ पर मीटर में निकाल लीजिए, फिर उसमें रेवोल्यूशन लिख लीजिए, फिर देख लीजिए कि डायमीटर कितना आ गया आपका। अब देखिए डिस्टेंस आपको ट्रेवल कराना है, मैं इसको मीटर में कन्वर्ट कर लेता हूँ, तो दो किलोमीटर में तो आपका दो हज़ार तो ये हो गए, उसके बाद छब्बीस डेकामीटर थे तो छब्बीस में मैं आपका दस मीटर और ऐड कर लिया, टोटल कितना हो गया आपका बाईस सौ साठ मीटर। ये आपने डिस्टेंस ट्रेवल कराई है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको निकालना था कि भाई आपको कितना डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा वन रेवोल्यूशन में, तो वन रेवोल्यूशन में निकाल लेता हूँ, एक सौ तेरह से डिवाइड कर दूंगा, सीधे सीधे दिख रहा है कितना आ जाएगा, ये आपके आ जाएंगे बीस, बीस आपके आ जाएंगे कितना, आपको पर रेवोल्यूशन अगर निकालना है तो बीस मीटर का आपका पर रेवोल्यूशन पड़ जाएगा। उसके बाद क्या करना था आपको बताना था कि भाई कि आपको उसका पर रेवोल्यूशन कितना, कितना लग जाएगा उसका डिस्टेंस ट्रैवल करने में, मतलब उसको जो आपका डायमीटर है वो कितना पड़ेगा। अब पर रेवोल्यूशन आपको आ गया है, यानी कि आपको क्या करना था, पाई इंटू डी की वैल्यू आपके पास आ गई है कितनी, ट्वेंटी। अब यहाँ से डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बीस बटे पाई। अब यहाँ पर पाई की वैल्यू रखते रहिए, कितना आ जाएगा बीस अपॉन बाईस, यानी कि आपका आ जाएगा दस अपॉन ग्यारह और सात आपका ऊपर आ जाएगा, यानी कि सत्तर हो गया, और ग्यारह से आपसे कितना बार चला जाएगा, छः बार, तो ये आपका आ जाएगा ऑप्शन नंबर दो यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दिया गया है फोर साइड से क्वाड्रिलेटरल की रेशो में दी गई है दो तीन चार पाँच और उसका पेरीमीटर है आपका दो सौ अस्सी। लेंथ लॉन्गेस्ट साइड की आपको बतानी है। तो देखिए बहुत ही आसान है, इन चारों का सम आपका पेरीमीटर के इक्वल होगा पाँच चार नौ और पाँच चौदह, यानी कि चौदह यूनिट की वैल्यू आपको दो सौ अस्सी मीटर दी गई है। एक की कितनी हो जाएगी बीस मीटर। आपसे लॉन्गेस्ट वैल्यू पूछी गई है, लॉन्गेस्ट कितना है पाँच, तो पाँच यूनिट का इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए पर यूनिट में, यानी कि सौ मीटर। तो आपकी लॉन्गेस्ट साइड कितनी हो जाएगी सौ मीटर, और ऑप्शन नंबर वन आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। अ सर्कुलर वायर जिसकी रेडियस आपकी कितनी है बयालीस सेंटीमीटर, उसको बेंड किया गया रेक्टेंगल के फॉर्म में, जिसकी साइड का रेशो आपको दिया गया छः अनुपात पाँच। स्मॉलर साइड बता दीजिए रेक्टेंगल की। तो देखिए रेडियस आपकी कितनी थी बयालीस। अब इस सर्कुलर वायर का जो पेरीमीटर था वो इस रेक्टेंगल के पेरीमीटर के इक्वल पहले देखना होगा। तो भाई पहले ये देख लीजिए कि जो इसका पेरीमीटर है टू पाई आर के हिसाब से, आर की वैल्यू इसमें आप फोर्टी टू पुट करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा छः बारह, बारह इंटू बाईस कितना होता है टू सिक्सटी फोर, यानी कि ये आपके पास आ गया पेरीमीटर। अब आपका पेरीमीटर की साइड का रेशो दिया गया है तो छः और पाँच आपका कितना होता है ग्यारह, और उसकी दो गुना और करना होगा, यानी कि बाईस यूनिट की वैल्यू आपको दी गई है टू सिक्सटी फोर।
बाईस की अगर टू सिक्सटी फोर है तो एक की कितनी हो जाएगी, बारह। अब अगर एक यूनिट की वैल्यू आपके पास बारह मीटर आ गई है, आपसे स्मॉलर साइड पूछा है यानी कि पाँच की वैल्यू पूछी है, तो आपको क्या करना होगा, इसमें पाँच से मल्टीप्लाई करना होगा और ये कितना आ जाएगा आपका सिक्सटी मीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर वन आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका the number of revolutions a wheel of diameter चालीस centimetre makes in travelling a distance of one seventy six metre कितना होगा। तो देखिए बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, अगेन आपसे वही कराया गया है। पर रेवोल्यूशन की बात करूंगा तो टू पाई आर आप पर रेवोल्यूशन में ट्रेवल करते हैं, टू आपके पास है, बाईस बटे सात है, आर की वैल्यू आपको कितनी दी गई है ट्वेंटी, क्योंकि डायमीटर आपका चालीस है। यहाँ से आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये लगभग आपके पास कितना आ जाएगा, आपको टोटल डिस्टेंस कितनी दी गई है one seventy six. Number of revolutions कितने हो जाएंगे आपके, ये आपका वन सेवेंटी सिक्स मीटर है, वो आपका कितना था, ये जो आपने वैल्यू कैलकुलेट करी है ये आपका सेंटीमीटर में था ना, ये सबका सेंटीमीटर में, ये मीटर में, तो इसको मैं सेंटीमीटर में चेंज कर लेता हूँ और इसमें आप डिवाइड कर देंगे two into twenty two by seven into twenty से। बस आपको ये करना होगा, बस आपको यहाँ पर कैलकुलेशन का पार्ट रह गया है, सात आपका ऊपर चला जाएगा, ये आपका बीस, आपका एक ज़ीरो कट गया, दो और दो चार हो गया, चार से आप करेंगे तो चार सोलह, सोलह ये ज़ीरो आ गया, चवालीस बाईस से आपका ये दो बार चला जाएगा, यानी कि बीस इंटू सात आपको यहाँ से कितना देगा एक सौ चालीस, यानी कि एक सौ चालीस रेवोल्यूशंस लगेंगे, जो कि आपको यहाँ से ऑप्शन नंबर वन करेक्ट दे देगा। नेक्स्ट है the difference between the circumference and diameter of a circle आपको तीस दिया गया है, रेडियस बताना है सर्कल का कितना होना चाहिए। तो बहुत ही तेज़ी से करता हूँ, आपको सरकमफ्रेंस की वैल्यू पता है टू पाई आर होती है, डायमीटर कितना होता है टू आई आर होता है, इसकी वैल्यू आपको तीस सेंटीमीटर दी गई। यहाँ पर अगर आप टू आर कॉमन लेंगे, यहाँ पर आप टू आर कॉमन लेंगे तो पाई माइनस वन की वैल्यू आपको कितना मिल गया थर्टी। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आप पाई की वैल्यू पुट कर दीजिए, बाईस बटे सात माइनस वन यानी कि कितना हो जाएगा पंद्रह बटे सात, तो टू इंटू आर इंटू पंद्रह बटे सात की वैल्यू तीस के इक्वल है। पंद्रह से आपका दो बार चला गया, दो से आपका ये दो कट गया, यानी कि आर की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई सेवन सेंटीमीटर, और ऑप्शन नंबर आपका यहाँ से दो हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है आपको दिया गया है perimeter of a semi circular field की अगर वैल्यू है एक सौ चवालीस तो डायमीटर फील्ड का कितना होगा। तो देखिए सेमी सर्कल की बात करता हूँ, सेमी सर्कल का जो पेरीमीटर होता है तो एक तो आपका पाई आर हो गया, उसके बाद टू आर हो गया, यानी कि पाई आर आपने सम किया, फिर उसके बाद आपने टू आर का सम किया जो कि पेरीमीटर हो गया, और इसकी वैल्यू आपको दी गई कितनी एक सौ चवालीस। अब आप यहाँ से क्या करेंगे, आप यहाँ से ले लीजिए आर कॉमन, तो आपका पाई प्लस टू हो जाएगा, जिसकी वैल्यू आपके पास कितनी है वन फोर्टी फोर। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात रखेंगे, चौदह और बाईस आपका कितना हो जाएगा, चौदह और बाईस छत्तीस हो गया, यानी कि आर इंटू छत्तीस बटे सात की वैल्यू दी गई है आपको एक सौ चवालीस, यही दिया गया है। अब अगर मैं यहाँ से आपसे बोलूँ कि भाई आर की वैल्यू निकाल दीजिए, तो आप बोलेंगे कि ये हो जाएगा आपका एक सौ चवालीस इंटू सात डिवाइडेड बाई हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस से कितना जाएगा आपका चार बार, यानी कि सेवन इंटू फोर आपका अट्ठाईस आ गया क्या इसका रेडियस। अब रेडियस अट्ठाईस है, आपको पता है डायमीटर आपसे पूछा है तो डायमीटर कितना होता है दो गुना हो जाएगा, यानी कि फिफ्टी सिक्स मीटर आपका हो जाएगा इसका डायमीटर।
नेक्स्ट है पेरीमीटर, मीटर में एक सेमी सर्कल का न्यूमेरिकली इक्वल है उसके एरिया के स्क्वायर मीटर में, तो लेंथ डायमीटर का कितना होगा। तो देखिए अगेन आपको वही है, आपको बोला क्या गया है, जो उसका पेरीमीटर है, पेरीमीटर है तो सेमी सर्कल का पेरीमीटर कितना होगा, pi r plus two r. इसकी वैल्यू कितनी है इसके एरिया के इक्वल, और एरिया कितना होता है इसका pi r square by two. ये आपको इक्वेशन दी है। अब आपसे यहाँ से क्या पूछा है, डायमीटर यानी कि रेडियस निकाल लीजिए यहाँ से। तो आप यहाँ से आर कॉमन ले लेंगे, आर आपका एक आर से कट जाएगा, यानी कि पाई प्लस टू की वैल्यू है आपके पास pi into R by two के इक्वल। अब यहाँ पर सिंप्लीफाई करना है बस आपको, सॉरी ये पाई प्लस टू है, ये बाईस बटे सात हो गया, यानी कि कितना हो जाएगा ये छत्तीस बटे सात इक्वल टू ये कितना है आपका बाईस बटे सात इंटू आर बाई टू, सात से कट गया, ये आपका ग्यारह हो गया, यानी कि आर की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास थर्टी सिक्स बाई इलेवन। ग्यारह से आपका ये दो बार जाएगा, तीन बार चला जाएगा, तीन बार जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा आपका आंसर, यही हो जाएगा ना, हाँ यही हो जाएगा। अच्छा रेडियस इसका दो गुना और करना होगा ना, तो ये बहत्तर हो जाएगा, बहत्तर ग्यारह, तो ग्यारह से लगभग कितनी बार जाएगा, ग्यारह से जाएगा ये छः बार, तो ये आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है ratio of numbers giving the measure of a circumference and the area of a circle of radius तीन सेंटीमीटर इज। तो देखिए बहुत ही आसान है, आपको सरकमफ्रेंस और उसके एरिया का रेशियो बताना है जिसकी वैल्यू आपको रेडियस की दी गई है तीन सेंटीमीटर। तो सरकमफ्रेंस तीन सेंटीमीटर का कितना हो जाएगा six pi, two pi r में वैल्यू पुट जब करूँगा, एरिया कितना हो जाएगा पाई इंटू थ्री स्क्वायर यानी कि नाइन पाई। अब इन दोनों का आपको रेशियो निकालना है तो दो रेशियो तीन आपका आ जाएगा, जो कि आपको कौन सा ऑप्शन देगा, ऑप्शन नंबर दो करेक्ट दे देगा। नेक्स्ट है the ratio of radii of two wheels तीन चार है रेशियो ऑफ उनके सरकमफ्रेंस। तो देखिए जो आपका रेडियस और सरकमफ्रेंस का रेशियो होता है वो सेम ही होता है, क्योंकि उसमें रेडियस ही आपकी कांस्टेंट वैल्यू देती है, मतलब जो आपकी वेरिएबल होता है, अब वही आपका तीन चार के रूप में वेरिएबल है, तो आपका जो पेरीमीटर होगा या फिर सरकमफ्रेंस होगा वो भी कितना होगा, सेम ही रेशियो में होगा। तो तीन चार आपका यहाँ से आंसर होगा। इफ एक्स क्या है आपका एरिया, वाई क्या है आपका सरकमफ्रेंस और जी क्या है आपका डायमीटर सर्कल का, तो इसकी वैल्यू आप बता दीजिए। तो चलिए एक एक करके पुट करते हैं। डायमीटर सर्कल का आपको कितना दिया गया, जी, अगर डायमीटर जी दिया गया है तो जी की वैल्यू आप टू इंटू आर रख सकते हैं अगर आप आर की रेडियस है, ठीक है। अगर आर आपकी रेडियस है तो आप जी की वैल्यू टू आर के इक्वल बोल सकते हैं, यानी कि आर की वैल्यू आपसे यहाँ पर कितनी आ गई, जी बाई टू। उसके बाद सरकमफ्रेंस की बात करूँगा तो वो कितना होता है टू पाई आर. अब इसको जी के फॉर्म में लेकर आने की कोशिश करूँगा तो ये कितना आ जाएगा two pi into G by two, ये आपका सरकमफ्रेंस हो गया। उसके बाद मैं आपसे एरिया की बात करता हूँ तो एरिया आपका पाई आर स्क्वायर होता है, इसे आप जी के फॉर्म में लेकर आने की कोशिश करेंगे तो कितना हो जाएगा pi G square by four, ठीक है, ये आपका हो जाएगा स्क्वायर यूनिट्स।
उसके बाद आपको इसमें वैल्यू पुट करनी है तो एक्स अपॉन वाई जी रख दीजिए, एक्स अपॉन वाई जी रख देंगे तो एक्स की वैल्यू आपने एरिया की वैल्यू यहाँ पर एक्स थी, एक्स की वैल्यू कितनी है आपके पास, ये पाई जी स्क्वायर, तो pi z square by four divided by y z करना था, वाई की वैल्यू कितनी है, वाई आपके पास पेरीमीटर था जिसकी वैल्यू आपके पास ये है, तो दो तो आपका कट गया, यानी कि पाई इंटू जी इंटू आपका जी, जी स्क्वायर कट गया आपका, पाई कट गया, यानी कि वन बाई फोर आपका रेशो आ जाएगा। ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ से करेक्ट होगा। The diameter of a wheel आपको दिया गया है 98, नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस बताने हैं जिसके अंदर उसको चौवन पंद्रह चालीस उसको ट्रेवल करना है। तो देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, अगेन ये तो बहुत ही आसान है, उसमें आपको बस उसका पर रेवोल्यूशन आपको पता है कि जैसे भाई उसको डायमीटर दिया गया है तो पाई इंटू डायमीटर आपका कितना हो गया 98, ये पर रेवोल्यूशन डिस्टेंस हो गया। नंबर ऑफ रेवोल्यूशन कितने होंगे 1540 डिवाइडेड बाई ये कितना हो जाएगा, अगर आप यहाँ पर बाईस बटे सात भी रखेंगे तो आप रख लेंगे, ये लगभग आपका कितना आ जाएगा 308 और ऊपर आपका कितना बन जाएगा 100। तो यहाँ पर इसे सिंप्लीफाई करेंगे, ये आपका लगभग कितनी बार कट जाएगा 5 बार, यानी कि 500 आपके रेवोल्यूशंस बन जाएंगे, जो कि आपको ऑप्शन नंबर एक यहाँ से दे देगा। Length of diagonal of a rhombus आपको चौबीस दस दिए गए हैं, पेरीमीटर बताना है। तो देखिए मैंने स्टार्टिंग में बताया था क्वेश्चन को डिस्कस करते हुए, ये अगर आपका बारह वाला है तो इसका हाफ कितना हो जाएगा, चौबीस वाले का हाफ बारह, इसका दस का हाफ पाँच, तो ट्रिपलेट बन गई, ये आपका तेरह हो जाएगा। तेरह अगर साइड है तो पेरीमीटर कितना हो जाएगा तेरह इंटू चार यानी कि फिफ्टी टू, और ऑप्शन नंबर वन आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। एक बाइसिकल है जबकि उसमें पाँच हज़ार रेवोल्यूशन लेती हैं तो वो ग्यारह किलोमीटर चलती हैं, तो रेडियस आपको बतानी है। अगेन अगर मैं सरकमफ्रेंस की बात करूंगा तो ग्यारह किलोमीटर के हिसाब से इसका मीटर मैंने कर लीजिए आप, और उसके बाद आपका कितना हो गया पाँच सौ रेवोल्यूशन, पाँच हज़ार रेवोल्यूशन में ये आपका हो गया पर रेवोल्यूशन मीटर में, ठीक है। अब आप में क्या करना है, आपको अगर इसे सेंटीमीटर में करना है इंटू हंड्रेड कर सकते हैं, तो ये आपका कितना आ जाएगा ग्यारह बटे पाँच इंटू सौ कर लिया मैंने, सेंटीमीटर में आ गया, ये हो गया आपका दो सौ बीस सेंटीमीटर। ओके, अब आर की वैल्यू निकालनी है तो आर की वैल्यू बाईस बटे सात के इक्वल इस वैल्यू को रख दीजिए तो कितना हो जाएगा दो सौ बीस अपॉन टू इंटू ट्वेंटी टू बटे सात, ये आपका कितना हो जाएगा बाईस कट गया, ये आपका दस पाँच पैंतीस यानी कि आपका क्या आ जाएगा रेडियस आ जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका दो करेक्ट हो जाएगा यहाँ से। नेक्स्ट है थ्री सर्कल जिनके डायमीटर आपको दस सेंटीमीटर दिया गया है, उनको एक तरह से एक रबर बैंड से क्या किया गया है, इस तरीके से बांधा गया है। Length of rubber band centimetre में बता दीजिए अगर if it is straight as shown, मतलब इस तरीके से अगर बांधी गई है। तो देखिए अच्छा क्वेश्चन है, इसमें क्या करना है थोड़ा सा ध्यान देना है। इस कंडीशन में आपके पहली चीज़ तो जैसे आप यहाँ से टच करने की बात करेंगे, ये वाली जो चीज़ कट कट हुई है ये ये आपका क्या है एक तरह से ये वाली जो वैल्यू है, ये वाली वैल्यू, एक तरह से आपने इसका डायमीटर ले लिया, एक डायमीटर आपका यहाँ बन गया, एक डायमीटर आपका यहाँ बन गया, यानी कि आपके तीन तो इसमें डायमीटर आ गए, ठीक है। उसके बाद आप में इसमें ये वाला वैल्यू जो कि कितना आ जाएगा आपका लेकर <clears throat> लगभग ये आपका कितना ले लेगा, पूरे एंगल का एक तिहाई। इसी तरीके से पूरे एंगल का एक तिहाई यहाँ पर जाएगा, एक तिहाई यहाँ पर जाएगा, टोटल यानी कि टू पाई आर आपका यहाँ बन जाएगा। तो उसकी जो टोटल लेंथ होगी वो इतनी होगी, ये आपको देखना था। अब आपको इसमें डायमीटर दस पता है तो रख लीजिए तीस, और ये कितना हो जाएगा दस, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। If a chord of length sixteen centimetre is at a distance of 15 centimeter from the center of the circle, then the length of chord of the same circle which is at a distance of 8 centimeter, तो बताना है कि वो कितना होगा। देखिए ये चीज़ हमेशा याद रखनी है कि जो कॉर्ड नियरर सेंटर के होती है वो आपकी लार्जर होती है, ठीक है, ये चीज़ आपको पता है। अब यहाँ पर आपको ये 15 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे थी और दूसरी आपको 8 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे रखनी है, तो इनका जो रेशो होगा ना वो किसके इक्वल होगा, इनका ऑपोजिट वैल्यू में लेना है। जैसे यहाँ पर ये 16 था तो इसका ऑपोजिट वैल्यू में चला जाएगा और जितनी इनके बीच की डिस्टेंस दूर थी वो वो आप एक्स मान लीजिए। तो 8 से आपका 2 हो गया, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास 30, तो आपका यहाँ से ऑप्शन नंबर 3 करेक्ट हो जाएगा। ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। जैसे कि मैं सर्कल की बात करता हूँ, ये आपका यहाँ से कुछ दूरी पर ये कॉर्ड है, इससे इधर कुछ दूरी पर ये आपकी कॉर्ड है, तो इनका जो दूरी है ना वो रिवर्स होता है इनकी लेंथ के इक्वल, ठीक है। तो वही मैंने यहाँ पर किया, इसमें एक्स की वैल्यू आपके पास 30 आ जाएगी, जो कि आपका करेक्ट आंसर होगा।